हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज की इस वीडियो में हमारे पास जो सेट है वो है एप्रो का। इसका मॉडल नंबर होगा दोस्तों सोलर एच एक हज़ार करके, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये दोस्तों हमारा फुली sine wave inverter है और ये डिस्प्ले वाला इन्वर्टर है, यानी कि जो भी बैटरी वोल्टेज होंगे या कितने एम्पियर चार्ज कर रहा है, कितना हमारा लोड है, पूरा डिस्प्ले पे हमें बताता रहेगा। इसमें दोस्तों जो पीसीबी लगी है आप देख सकते हैं, फुली असेंबली पीसीबी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। वोल्टेज दोस्तों इसमें डुअल फेस आ गए थे, यानी कि 440 वोल्ट के आसपास। और यहाँ पे जो हमारा सेंसिंग ट्रांसफार्मर लगा है, इसके साइड में आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग हुई है, कुछ जल गया है जिसके कारण से काफ़ी ज़्यादा धुआं पीसीबी में देख सकते हैं, ब्लैक ब्लैक सा हो गया धुआं के कारण। तो यही इसकी समस्या है। जैसे हम इसे मेन 220 के साथ कनेक्ट करते हैं, हमारे घर की जो एमसीबी है वो तुरंत ट्रिप कर जाती है। देखिए काफ़ी ज़्यादा इसमें स्पार्किंग हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों हम कार्ड को बाहर निकाल लेते हैं ताकि अच्छे तरीके से हमें पता लग जाए कि कौन सा कंपोनेंट ख़राब हुआ है। कार्ड को बाहर निकालने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से साफ़ करके उसके बाद चेक करते हैं। यहाँ पे हमने कार्ड को बाहर निकाल लिया है, सभी जैक अच्छे तरीके से डिस्कनेक्ट कर लिए हैं और हमारा पीसीबी देख सकते हैं आप बाहर आ चुका है। अब यहाँ पे जो स्पार्किंग हुई है, सबसे पहले हम इसे पेट्रोल या थिनर से अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे ताकि जो इसकी प्रिंट वगैरह जो जली हैं वो हमें अच्छे तरीके से दिख जाएं। तो आपके पास अगर पेट्रोल हो तो पेट्रोल से भी साफ़ कर सकते हो, या फिर आपके पास थिनर हो तो थिनर से भी साफ़ कर सकते हो। तो दोनों साइड अच्छे तरीके से हम साफ़ कर लेंगे। अब दोनों कैपेसिटर जो आप देख रहे हैं नीले कलर का है, एक एक करके दोनों को बाहर निकाल के चेक करेंगे क्योंकि इनमें से एक फटा हुआ हमारा दिख रहा है। तो एक एक करके दोनों कैपेसिटर को हम बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा पहला वाला बाहर आ चुका है, आप देख सकते हैं इसका फाइबर थोड़ा सा जला हुआ दिख रहा है, थोड़ी सी स्पार्किंग इसमें दिख रही है। तो इसे साइड में रख देते हैं और दूसरे वाले कैपेसिटर को हम रिमूव करके उसमें भी चेक कर लेते हैं। तो अच्छी तरीके से दोस्तों एक एक कंपोनेंट आपको निकाल के और उसके बाद चेक करना है, फिर वापस लगाना है। तो इसलिए ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं, एक एक कंपोनेंट हम निकाल के चेक करेंगे। ये दूसरा वाला कैपेसिटर जो आप देख रहे हैं ये दोस्तों पूरी तरीके से फट चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नीचे से फटा है, ऊपर से ठीक दिख रहा था, ऊपर से भी कुछ स्पार्किंग हुई थी लेकिन उतना नहीं दिख रहा था। यहाँ पे ये ख़राब हो चुका है, फट गया है। तो इसे भी हम साइड में रख लेते हैं। उसके बाद सबसे पहले इसकी दोस्तों जो वैल्यू होगी वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये कैपेसिटर हमारा सैंतालीस यू एफ और 440 वोल्ट में है। तो जो दोनों कैपेसिटर लगे हैं उनका नंबर एक ही होगा, तो इसलिए अभी हम दोनों को चेंज कर देंगे। चेंज करने से पहले दोस्तों और चेक कर लेते हैं कि इसके आगे कुछ प्रॉब्लम है या ठीक है। तो इसके आगे दोस्तों सेंसिंग ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, अब हम सेंसिंग को भी बाहर कर लेंगे। ये तेईस जीरो तेईस इसका जो नंबर होता है वो ट्रांसफार्मर का नंबर तेईस जीरो तेईस है। तो इसे भी हम अच्छे तरीके से बाहर करके चेक करते हैं कि इसमें भी कुछ प्रॉब्लम है या ठीक है, क्योंकि वोल्टेज ज़्यादा आए थे तो ये भी ख़राब हो सकता है। तो एक एक करके दोस्तों आपको जो कंपोनेंट के बगल स्पार्किंग दिख रही है वो एक एक करके निकालना है।
तो यहाँ पे दोस्तों हमने ट्रांसफार्मर को बाहर निकाल लिया है। आप देख सकते हैं इस पर भी काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग हुई है। इसके अंदर की जो कॉयल है वो भी जली हुई दिख रही है, शायद आपको कैमरे में क्लियर ना दिखे क्योंकि स्पार्किंग काफ़ी ज़्यादा है। इसका दोस्तों जो नंबर होगा मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये 400 वोल्ट में हमारा तेईस जीरो तेईस है, यहाँ पे लिखा भी गया है तेईस जीरो तेईस। और ये हमारा 400 वोल्ट तक 350 या 360 70 वोल्ट तक अगर इसमें इनपुट आ जाती है तो ये चलता रहेगा, ख़राब नहीं होगा। उसके ऊपर आएगी यानी 400 वोल्ट के ऊपर आएगी तो ये ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग पीसीबी में हुई है, इसे भी अच्छे तरीके से हम साफ़ कर लेते हैं ताकि जो ट्रैक प्रिंट ओपन हुई हो उसे हम अच्छे तरीके से देख सकें। अब यहाँ पे हमारे पास जो सेंसिंग ट्रांसफार्मर है आप देख सकते हैं, ये हमने माइक्रोटेक इन्वर्टर से निकाला है, यानी कि माइक्रोटेक इन्वर्टर की जो किट है उससे निकाला है, हम इसमें यही यूज़ कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अब इसमें दोस्तों जो आप लेग देख रहे हैं इसमें लेग ज़्यादा है। आप देख सकते हैं हमारे जो पुराने वाले ट्रांसफार्मर में लेग है वो पाँच लेग हैं इसमें, और इसमें काफ़ी ज़्यादा लेग है। इसमें एक साइड पाँच है, एक साइड चार है। तो इसमें दोस्तों जो लेग एक्स्ट्रा आपको दिख रही है वो इसकी पकड़ के लिए बनाई जाती है, यानी कि ट्रांसफार्मर जब हम लगाते हैं तो वो एक्स्ट्रा होल लेते हैं, तो इसकी पकड़ के लिए बनाई जाती है क्योंकि ये ये ट्रांसफार्मर जो है वो निकले ना, तो इसलिए इसमें एक्स्ट्रा लेग लगी होती है। तो इसकी जो दोस्तों एक्स्ट्रा लेग है वो हम काट देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा लेग होगी उसमें कुछ वायर जुड़े नहीं होंगे, जो आपकी कॉयल होगी उनसे वायर निकले होंगे वो नहीं जुड़े होंगे। तो आप उसे कट करके जिस तरीके से आपका पुराना ट्रांसफार्मर था उस तरीके से आप बना सकते हैं। जो एक्स्ट्रा लेग है हम काट कट करके इसे बाहर कर निकाल लेंगे। आप देखिए तीन लेग हमारी उधर उस साइड निकल चुकी हैं और अभी इस साइड चार हैं, इस साइड हमें दो ही चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें वायर हमारा नहीं जुड़ा हुआ है, इसकी लेग को हम कट कर देंगे और ये दूसरे वाले को भी हम कट कर देंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसा हमारा पुराना वाला ट्रांसफार्मर था उसी तरीके से इसकी लेग हो चुकी है। यहाँ पे दो साइड इस साइड और तीन उस साइड आप देख सकते हैं, और हमारे पुराने वाले ट्रांसफार्मर में दो इस साइड तीन उस साइड। अब हम इसे अच्छे तरीके से लगा लगा के अपने पीसीबी में और उसके बाद चेक करते हैं। तो हम अच्छे तरीके से यहाँ पे जो हमारा सेंसिंग ट्रांसफार्मर है इसे हम लगा देंगे। ये दोस्तों हमारा मेन सेंस करता है, अगर ये ख़राब हो जाएगा तो आपकी मेन एक्सेप्ट नहीं करेगा, यानी कि आपका इन्वर्टर मेन एक्सेप्ट नहीं करेगा, मेन मोड में नहीं आएगा। तो हम इसे अच्छे तरीके से लगा देते हैं और उसके बाद इसके जो जितने लेग हैं हम उसे अच्छे तरीके से सोल्डिंग कर लेते हैं और उसके बाद फिर चेक करते हैं। तो हमारा जो दोनों कैपेसिटर है और ये हमारा सेंसिंग है, ये दोनों को हम चेंज कर देंगे और उसके बाद अभी हम आपको अच्छे तरीके से इसे जो लेग है सोल्डिंग करने के बाद दिखाते हैं। अब यहाँ पे हमारा जो सेंसिंग ट्रांसफार्मर है वो लग चुका है और अब हमारा जो कैपेसिटर आप देख रहे थे फटा हुआ था, इसको हम साइड में रखेंगे और इसमें हम दोनों कैपेसिटर नया डाल देंगे। आप देख सकते हैं सेम वैल्यू का हमारे पास कैपेसिटर है सैंतालीस यू एफ और 440 वोल्ट में आप देख सकते हैं। तो हम इसे भी अच्छे तरीके से अपने पीसीबी में फिक्स कर लेते हैं और उसके बाद अभी हम आपको चेक करवाते हैं। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे हमारे दोस्तों एक जो ट्रैक है, प्रिंट है, वो जल चुकी है। अब हम प्रिंट यहाँ से दूसरा बना लेंगे। यहाँ से हमारी जो प्रिंट निकलती है और ये जो आपका जैक है वो जैक पे जाती है। तो हम एक वायर का टुकड़ा लेंगे, वायर के टुकड़े की मदद से हम प्रिंट को फिर से बना देंगे। कैपेसिटर और जो सेंसिंग ट्रांसफार्मर हमारा ख़राब था हमने उसे चेंज कर दिया है। ये वाली जो प्रिंट है इस पर हम थोड़ा सा इसके ऊपर स्क्रैच कर देंगे क्योंकि इसके प्रिंट नीचे होती है, तो आप थोड़ा सा इसे स्क्रैच करके प्रिंट के ऊपर और इस फिर से जोड़ सकते हैं। तो यहाँ से मैं प्रिंट बना रहा हूँ, इसके ऊपर की जो पॉलिश है उसे हटा के, पॉलिश हट चुकी है और अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी सोल्डिंग कर देंगे। सोल्डिंग करने के बाद हम वायर के टुकड़े के मदद से हम प्रिंट को फिर से वापस बना देंगे। यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे सोल्डिंग कर दी है और अब हमारे पास जो वायर का टुकड़ा है, वायर के टुकड़े के मदद से हम प्रिंट को जम्फर दे के बना लेंगे। यहाँ पे हमारा ये जुड़ चुका है और जो दूसरी साइड हमारा ट्रांसफार्मर की जो लेग थी वहीं से हमारी प्रिंट ब्रेक हुई है। हम वापस इसे प्रिंट को बना देंगे। देखिए काफ़ी मजबूत हो चुका है, आप अच्छे से इसे कर लें। और यहाँ पे ये वाली पॉइंट पे हमारा यहीं पे प्रिंट आई हुई थी तो हम वापस इसे जोड़ देते हैं अपने सेंसिंग ट्रांसफार्मर की लेग पे। यहाँ पे कुछ इस तरीके से। अभी हमारा दोस्तों कंप्लीट हो चुका है, यानी कि अब हमारी पीसीबी में जो कंपोनेंट जला था हमारा सेंसिंग ट्रांसफार्मर और दोनों कैपेसिटर हमने दोनों को चेंज कर दिए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं। वापस हम इसे इन्वर्टर में फिक्स कर लेते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमने हमारी जो पीसीबी थी वापस अपने इन्वर्टर में फिक्स कर दी है। जो जैक निकाले थे उसे भी अच्छे तरीके से लगा दिया है। ट्रांसफार्मर ड्रेन के दोनों वायर को भी अच्छे तरीके से टाइट कर दिया है ताकि कोई लूजिंग ना रहे। अच्छे तरीके से सभी हमने जैक फिक्स कर लिए हैं और वापस हमने इसे बैटरी से कनेक्ट कर लिया है। अभी यहाँ पे देखिए बैटरी वोल्टेज लिख के आ रहा है और जो हमारा टाइम है टाइम बता रहा है, एम्पियर अभी कुछ नहीं आ रहा है। लोड वगैरह अभी ज़ीरो है क्योंकि अभी हमने इस पर कोई लोड दिया नहीं। सब कुछ इसमें लिख के आता है टाइम डेट, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम वापस इसे मेन से कनेक्ट करके देखते हैं। यहाँ पे मेंस ऑफ दिखा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्योंकि अभी हमने मेन 220 की वायर अपने बोर्ड में कनेक्ट नहीं की है। तो अब चलिए वायर को कनेक्ट करके उसके बाद चेक करते हैं। यहाँ पे जो हमारी इन्वर्टर की वायर है उसे हम अपनी मेन 220 बोर्ड में कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे अभी एलईडी डिस्प्ले कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा, यहाँ पे डार्क हो चुका है। मेंस दोस्तों इसने ले लिया है, अभी मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे बैटरी चार्ज कर रहा है तेरह पॉइंट वन वोल्ट और यहाँ पे मेंस ऑन हो गया है दो सौ उनतालीस वोल्ट हमारे यहाँ मेंस आ रही है, यानी कि जो करंट है वो दो सौ उनतालीस वोल्ट इनपुट आ रही है और यहाँ पे इसने चार्जिंग एम्पेयर भी शो कर दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और अब अच्छे से हमारा जो सेट है वो तैयार हो चुका है, अच्छे से चार्जिंग वगैरह आ रही है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप भी ठीक कर सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। इसी तरीके की दोस्तों वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल PowerTak पे अपलोड किया करता हूँ। हम मिलते हैं दोस्तों इसकी नेक्स्ट वीडियो में और कोई नए फॉल्ट के साथ।